So hello guys, welcome back. अब हम ये क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं CBSE एग्जामिनेशन में 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, होना क्या है, आपको इस फंक्शन को five x square plus six x minus nine को यहाँ इनवर्टिबल शो करना है। तो रूल बहुत सिंपल है, कोई भी function invertible, invertible वो किस केस में किया जाता है, जब आप उसको वन वन और उसका ऑन टू प्रूव कर दें, या तो आप उसको वन वन प्रूव कर दें और या आप उसको ऑन टू प्रूव कर दें, है ना। जब आप one one and onto दोनों प्रूव कर देंगे तो आप कह सकते हैं द function is invertible. अब रूल क्या होता है, इसको सॉल्यूशन का रूल ये होता है, जब आपको वन वन सॉल्व करना होता है, है ना। वन वन का रूल हमें पता है, <clears throat> अगर किसी स्टूडेंट को आइडिया नहीं है तो वो पुरानी वीडियोस देख के भी क्लियर कर सकता है। तो सबसे पहले आप लेट करते हैं वन वन में कि भाई कोई एक्स वन और एक्स टू नाम के दो आर्बिट्रेरी एलिमेंट्स हैं जो कि रिलेशन में है, यानी वो इस डोमेन में है, क्योंकि ये आर पॉजिटिव है तो यानी यहाँ पे उन सारे रियल नंबर्स की बात करी जा रही है जो कि पॉजिटिव है, सारे रियल नंबर्स जो कि पॉजिटिव हैं। ठीक है, अब यहाँ करने के बाद आप क्या बोलते हैं कि आपने दो ये नंबर्स को लिया जो कि इस डोमेन से निकले हैं, जो कि आर पॉजिटिव है, रियल नंबर्स हैं सारे पॉजिटिव वाले, उसके लिए आप इन दोनों Functions को इक्वल रखते हैं। ठीक है, ये रूल हमें पता है। जब हम इन्हें इक्वल रखेंगे और जब हम एफ एक्स वन और एफ एक्स टू की वैल्यू को एक दूसरे के सामने रखेंगे तो देखिए क्या होने जा रहा है, उस चीज़ पे फोकस करते हैं। This is nine, this is five x two का whole square, six x two and this is plus का नाइन। ठीक है, जो यहाँ पे कैंसिल हो रहा है कैंसिल कीजिए, नाइन से नाइन कैंसिल हो गया, ये फाइव इधर चला जाएगा, तो फाइव अगर मैं यहाँ से कॉमन लूँ तो दिस इज़ एक्स वन का whole square, this is x two का होल स्क्वायर, ये सिक्स भी इधर आ जाएगा और सिक्स को कॉमन लूँगा तो ये x one minus x two is equals to zero हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से ये x minus one x plus one का फॉर्मूला बन सकता है, और अगर मैं फर्दर x minus वन और x minus टू को कॉमन लूँ तो यहाँ ब्रैकेट में बचेगा, क्योंकि ये a square plus b square का फॉर्मूला बन सकता है ना, a square minus b square का, तो ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस वन कुछ ऐसे, और ये प्लस का सिक्स तो एज इट इज़ ऐसे ही रहने जा रहा है। तो यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा आप लोगों को समझने में बिल्कुल भी। ठीक है, ये क्वेश्चन क्लियर है यहाँ तक आपको। अब यहाँ फर्दर क्या होने जा रहा है, देखिए हमने x1 x2 को रियल नंबर माना था, हमने इन दोनों Functions को इक्वल किया और ऑन टू तभी प्रूव होता है जब इस पूरे को सॉल्व करके x1 equals to x two के इक्वल आ जाए। ठीक है, देखते हैं आगे क्या होगा।
क्लियरली एक चीज़ यहाँ पे दिख रही है, क्योंकि x1 और ये जो x2 थे आपके, ये पॉजिटिव रियल नंबर थे और ये अलग अलग नंबर हैं। तो यानी अगर एक यहाँ वन है तो एक यहाँ टू होगा, लेकिन होंगे दोनों पॉजिटिव। और अगर ये दोनों के दोनों पॉजिटिव हैं तो दो पॉजिटिव नंबर्स का जो सम होगा वो नेगेटिव तो नहीं हो सकता, है ना। तो इस वजह से ये जो यहाँ पे लिखा गया है that is five into x one plus x two plus six, ये कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता। और अगर ये ज़ीरो नहीं होगा तो डेफिनेटली यही चीज़ यहाँ पे ज़ीरो होने जा रही है। तो यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि आपका x1 यहाँ पे x2 के इक्वल आ चुका है, और जैसे ही ये इक्वल आ जाएगा तो you will say the given function is a one one function. तो ये वन वन फंक्शन हमारा यहाँ पे आ चुका है, तो इस चीज़ को लेके तो कोई डाउट नहीं होगा। ये एक अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसी क्वेश्चन में अगर हमें ऑन टू प्रूव करना होता है तो ये थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है बेटा, इसको ध्यान से रखिएगा। ये नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है कि आपने y पुट किया, आपने वैल्यूज़ को इधर उधर रीअरेंज कर दिया और आपका आंसर आ गया। इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आएगा। यहाँ पे क्या होगा, जब आप इसको लेट करेंगे y के इक्वल ऑन टू में यही होता है, ठीक है। अब इस बार y यहाँ पे एक ऐसा आर्बिट्रेरी एलिमेंट है जो कि बिलोंग कर रहा है -9 टू इन्फिनिटी को, ठीक है, -9 टू इन्फिनिटी को बिलोंग कर रहा है ये y, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, y is equals to five x square plus six x minus nine कर देंगे। रूल क्या होता था नॉर्मल, अगर ये क्वेश्चन होता, अगर ये क्वेश्चन नॉर्मल ऐसा कुछ होता तो आप क्या करते थे, x is equals to y minus two करते थे और यहाँ पे y की वैल्यूज़ को पुट करके आंसर्स चेक करते थे, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन डिफरेंट है, यहाँ पे आप ऐसा कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, आप इन्हें सेपरेट कर ही नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करने का है, यहाँ पे आपको बाई क्वाड्रेटिक फार्मूला अगर आपको याद है क्वाड्रेटिक फार्मूला, तो उसके accordingly if this is your five x square plus six x और ये अगर इधर चला जाए y, तो माइनस को मैं अगर कॉमन ले लूँ तो ये हो जाएगा माइनस का y हालांकि होगा, लेकिन ये फिर प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब यहाँ पे जब मैं क्वाड्रेटिक फार्मूला अप्लाई करूँगा, क्योंकि क्वाड्रेटिक फार्मूला जब आप अप्लाई करेंगे वो होता है माइनस का b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है। इसको अप्लाई करना पड़ेगा तभी यहाँ पे x की वैल्यू आएगी, क्योंकि x की वैल्यू y की फॉर्म में अगर चाहिए तो आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला ही अप्लाई करना पड़ेगा। अब उसके अकॉर्डिंगली क्या होगा, b आपको पता है सिक्स है, तो यहाँ पे आपने लिखा x is equals to minus six plus minus b square, यानी इस चीज़ का स्क्वायर इज थर्टी सिक्स माइनस का फोर, ए की वैल्यू है यहाँ पे फाइव और आपका जो सी है यहाँ पे वो है minus nine plus y minus minus, तो ये माइनस जो यहाँ का होता वो इस माइनस को प्लस कर देगा यार, ठीक है। और डिनोमिनेटर में ये क्या आएगा, इट्स टू ए, ए कितना है आपका फाइव, ठीक है। तो यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होगा समझने में, धीरे धीरे फिर आगे चलते हैं। यहाँ पे x is equals to minus six plus minus, now see this is thirty six plus this is twenty और twenty into nine is one eighty, तो इसका वन एट्टी में प्लस कीजिए, ठीक है। और this is twenty, twenty into y is twenty y, यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं आ रहा होगा, अपॉन टेन, ठीक है। फर्दर इस चीज़ को अगर आप सॉल्व करने जाएंगे तो this is x is equals to minus six plus minus this is hundred and sorry this is two hundred and sixteen plus twenty y, ठीक है। और इसी स्टेप में मैं क्या करता हूँ, अगर मैं यहाँ से कोई चीज़ कॉमन ले पाऊँ, अगर मैं फोर को कॉमन ले लूँ इसी अंडर रूट से, तो यहाँ पे बचेगा आपका फिफ्टी फोर प्लस फाइव वाई, सही बोला यार। और अगर इस फोर को मैं अंडर रूट से फिर बाहर निकालूं तो अल्टीमेटली यहाँ क्या हो जाएगा, इसको लेट से ten, so x is equals to minus six plus minus, ये फोर जब अंडर रूट से बाहर निकलेगा तो टू बन जाएगा, अंडर रूट में रह जाएगा आपका fifty four plus five y upon ten, ठीक है। और फर्दर अगर अब मैंने इसको कैंसिल आउट किया टू की टेबल से, यानी टू कॉमन लेके सबको कैंसिल किया, तो ये बनेगा आपका plus minus under root fifty four plus five y and this is minus का थ्री अपॉन फाइव। यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं इस क्वेश्चन में। So if you remember initial question में क्या था, ये जो फंक्शन था वो पॉजिटिव रियल नंबर से जा रहा था -9 से इन्फिनिटी की तरफ। तो क्योंकि ये पॉजिटिव नंबर है और अगर x की वैल्यू को पॉजिटिव होना है तो हमें ये माइनस वाले केस को नेग्लेक्ट करना पड़ेगा, बिकॉज नेगेटिव और नेगेटिव ये आपको नेगेटिव आंसर ही देंगे, चाहे y की वैल्यू कुछ भी हो, है ना। तो हम नेगेटिव वाले को नेग्लेक्ट कर देंगे और हम x की वैल्यू को बोलेंगे अंडर रूट प्लस का, यानी ये प्लस का साइन है, fifty four plus five y minus three upon five, ठीक है। अच्छा यार, अब है असली पंगा। अब मुझे ये बताइए, मैंने बोला था जो मेरा y है वो इस चीज़ को बिलोंग कर रहा है, तो अगर आप यहाँ -9 या उससे बड़ा कोई भी नंबर डालेंगे तो जो y है, ये जो हमारा x है, इसकी एक वैलिड वैल्यू आएगी, एक वैलिड वैल्यू होगी। वैलिड वैल्यू भी वो कौन होगी, पॉजिटिव नंबर ही हमें मिलेगा, ठीक है। तो इट शोज़, तो यहाँ से क्या पता चल रहा है, तो इट शोज़, फिर आपको क्या लिखना है, it shows for every, for every y, for every y which belongs to -9 to infinity, -9 to infinity को जो भी बिलोंग कर रहा है y, there exist an, there exist उनकी प्री इमेज, ये प्री इमेज होती है, है ना, आपको पता है ये प्री इमेज होती है। There exist a pre image, there exist a pre image, ठीक है, इन डोमेन, जो डोमेन है हमारा उसकी एग्जिस्ट करेगी प्री इमेज। तो therefore the function is onto, ये फंक्शन भी आपका ऑन टू बन चुका है, ठीक है। अच्छा, एग्जाम में आप लोग क्या चीज़ एक्स्ट्रा लिख सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जब प्री इमेज लिखना हो तो आप इसमें डोमेन को ये डाल सकते हैं और लिख सकते हैं ऐसा कुछ, ठीक है, जो कि एक्स, चलो इसको मैं ऐसा लिख दूँ अगर, ठीक है, यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होगा। ये इस पूरी इक्वेशन को लिख दीजिए x equals to this thing. अच्छा, अब कुछ बुक्स में इसको फॉग ऑफ करके भी दिखाया जाता है, but that is not necessary. आप चाहें तो इसको यहाँ पे भी करके छोड़ सकते हैं। आपने वन वन दिखाया, आपने ऑन टू दिखाया। सो सेंस यहाँ पे जो आपका ये जो फंक्शन है is both, both one one and onto, क्योंकि ये आपका वन वन ऑन टू दोनों है, तो फंक्शन will be invertible. तो जो फंक्शन आपका होगा वो यहाँ पे क्या हो जाता है, बाइजेक्टिव, और जो फंक्शन बाइजेक्टिव होता है वही फंक्शन invertible होता है। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब अगर आपको इन्वर्स करके इसका दिखाना है, ये जो फॉर्म आया है इन्वर्टिबल फॉर्म, तो इसी को आप x की फॉर्म में अगर कन्वर्ट कर दें, अगर आप इसी चीज़ को x की फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे तो आपका ये x की फॉर्म में आएगा, और अगर आपको y की फॉर्म में आंसर आपसे मांगेगा तो आपको y की फॉर्म में ही इस आंसर को लिख के छोड़ देना है, जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है आपको। So your answer is this is -3 upon five, और ये आपका आंसर यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। आई होप ये क्लियर होगा। 2015 का ये क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, नॉर्मल स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आता है। चलिए, थैंक यू।